आगरा के बरहन में नारकिय जीवन जीने को मजबूर हैं सैफुरा फुटा गाउं के लोग लेकिन ग्रामीडों के सामने मुसीवत है कि उनके बच्चे स्कूल जाते समय गिर जाते हैं बुजरगी वहाँ से निकलते समय गिर जाते हैं और चुनाब के समय तो लोग बड़े बड़ी बाते करते हैं लेकिन चुनाब के बाद कोई भी कारे करना नहीं चाहता जिसको लेकर ग्रामीडों में खासा आक्रोस है ग्रामीडों का कहना है कि दो फुट पानी में मजभूरी से निकलना पड़ता है पानी की निकासी नहीं हो रही एक साल पहले बच्चा इसी पानी में डूब कर मर गया था लेकिन प्रसासन और बेसर्म सिस्टम की आँखों में आशू तब भी नहीं आए थे और ग्रामीड इसको लेकर खासे आक्रोस है अब देखना यह होगा कि समाचार 24 पर इस खबर को चलाए जाने के बाद कब तक प्रसासन अपनी कुमकर्ण ये नीद से जागता है और इस गाउं की सुद लेता है विजय सुलंकी आगरा समाचार 24 प्रदान से कहा तो प्रदान क्या रहा है अब बुदेव जी सब्सक्राइब किया है? अमाई घर में अमाजेट हमारे विदर यह तुकां जाएंगा है यह इस तिदी आपके यहां पर कितने इन से बनी है? कितने साल से बनी हुई है? तरग जिए कम से कम पंदरे वी साल तरग दिर से कहां के रहने वाले? कितने साल से ऐसी इस्तिती बनी है? कितने साल से कम से कम 20 सालते हैं? रामफुर्पनायक कहां करेने वाले हैं? क्यां सेफू डेरा बन जारा क्या परिशानी आप लोगों की? मूल समस्या हमारे गाउं की यह है कि नाली घरंजे जैसे हैं 2010 के बाद में कोई परधान जी ने कोई कारकाल नहीं कराया कार नहीं कराया अवतार समस्या यह हुई कि जो है पानी जो गाउं का आता है वो पुराने गड़े में चला आ रहा है 200 वरसों से वो तालावितना कव इसकी सिकायद किसी जनप्रदिनी से किया और नहीं किया सिकायद जनप्रदिनी से की SDM के माध्यम से भी की SDM और तैसिलदार और लेकपाल कानूबो पूरी टीम यहां बन करके आई उसका जो है निरिछन भी किया सर्वे भी किया तार फिक्सिंग भी की नाली पानी की निकासी की बात भी की लेकन आज तक 2018 से उस पर यह मुहिम चली कि यह पानी का निकास कहीं होना चाहिए लेकन आज तक 2018 से आज 2022 है उस 2022 तक आज पानी की सित्थी यह है कि घरो घरों पानी भर रहा है बर्दवान परधान जी ले इन लोग गाउं के लोग गये हैं उन्होंने अभी तक कोई विचार नहीं किया है वो गाउं की निती जो है यह अपना देते हैं कि सब्सक्रावार दीजिए हम आपको करा देंगे जबकि ऐसा कोई जीओ में ऐसा कोई प्रावधान आपके यह में की सब्सक्रावार आई महला के साथ